हुजूर बाबा सावन सिंह जी महाराज की जय। रुहानी डायरी भाग 2 अध्याय 5। हालात, निवास डेरा व दौरा सिकंदपुर। मासिक सत्संग के लिए संगत आ रही थी। हुजूर को आजकल खारिश, कमजोरी, हाजमा आदि की शिकायत है, मगर काम बराबर पहले की तरह कर रहे हैं। 25 फरवरी को मासिक सत्संग दोपहर के 1 बजे से लेकर 4 बजे तक रहा। एक हिंदुस्तानी कर्नल साहिब भी तशरीफ़ लाए थे। पहले हुजूर स्वामी जी महाराज के सार वचन छंदबंद में से फागुन का महीना लिया गया। हुजूर ने खूब व्याख्यान दिया कि अमीरों और गरीबों की होली में फ़र्क होता है। अमीर लोग रंग गुलाल आदि से होली खेलते हैं, गरीब और गंवार लोग कीचड़ नालियों का पानी आदि एक दूसरे पर फेंकते हैं। लेकिन परमार्थी लोग मन और रूह को समेट कर सूक्ष्म मंडलों में शब्द के साथ विलास करते हैं, परंतु दुनियादार लोग मन और इंद्रियों के भोगों में फंसकर दुख उठाते हैं और पाप पुण्य करके दुख सुख के अधिकारी बनते हैं। हुजूर स्वामी जी महाराज ने क्या खूब कहा है, यह नरदेही फागुन मास, सूरत सखी आई करन बिलास, तुझको फिर कर फागुन आया, समल के लियो हम समझाया। क्योंकि 84 लाख योनियों में चक्कर लगाकर मनुष्य देही मिलती है। संतों ऋषि मुनियों की दया सिर्फ इंसानों तक ही सीमित नहीं है, क्योंकि जिस जानवर पर संत सवारी कर ले या जिस पेड़ का फल खा ले, उसको उस योनि से निकाल कर आदमी कर आदमी का शरीर दे सकते हैं। फिर जब वे जीवात्माएं ऋषि मुनियों संत महात्माओं के सत्संग में आती हैं तो उनसे संत कहते हैं कि अब मन इंद्रियों की अधीनता छोड़कर शब्द को पकड़ो और साथ अभ्यास की मुक्ति, अभ्यास की युक्ति भी बताते हैं, जिसके जरिए इंसान आला रूहानी लोकों में जाकर जन्म मरण और इस संसार से मुक्त हो जाता है। इसके बाद गुरु नानक साहिब का बिख बोहिता ला दिया लिया गया। बाद में सरदार भगत सिंह साहिब ने मारू राग में अपनी लिखी कविता सुनाई, जिसका मतलब था कि जब सतगुरु ने इस दुनिया में अवतार धारण करना था, सब ग्रहों और नक्षत्रों ने एक कमेटी की जिसका प्रेसिडेंट सूर्य हुआ और सबने एक मत से यह मता पकाया कि ऐसी रूह को हर तरह की मदद दी जाए। चुनांचे घनिष्ठा नक्षत्र ने यह पेशकश की कि सतगुरु के जन्म के वक्त मेरा पहरा होगा और मैं उनको धन दौलत मान बढ़ाई दूंगा। सूर्य ने कहा कि मैं शत्रु ग्रह में खुद बैठूंगा और सूर्य पुत्र शनि ने कहा कि मैं हर तरह से इस काम में अपने पिता की मदद करूंगा। बृहस्पति जो कि सब ग्रहों का गुरु है, उसने कहा मैं निर्मल बुद्धि, खूबसूरत जिस्म, ज्ञान और सूझबूझ दूंगा, आदि आदि। मंगलवार सत्ताईस फरवरी को लाला जयरामदास कपूर के भोग की रस्म थी। हुजूर अमृतसर तशरीफ़ ले गए। वहाँ पाँच बजे के करीब लाला जी के मकान के सहन में भोग की रस्म अदा की गई और प्रसाद बांटा गया। उस रात हुजूर अमृतसर सत्संग घर में ही ठहरे। दूसरे दिन सुबह नौ बजे सत्संग हुआ। सतगुरु का नाम पुकारो, सतगुरु को हियरे धारो लिया गया। हुजूर ने फरमाया कि जो भी नाम कोई कामिल महात्मा किसी व्यक्ति को बता दे वही उसको प्रेम प्यार से जपना चाहिए, क्योंकि वह महात्मा जिम्मेदार होता है। जैसा कि भाई बेला को गुरु गोबिंद सिंह साहिब ने, जबकि आप घोड़े पर सवार होकर लड़ाई पर जा रहे थे, बजाय गुरु मंत्र देने के यह फरमाया था, वाह भाई बेला, ना पिछाने वक्त ना पिछाने वेला। गुरु साहिब का मतलब तो यह था कि मैं तो जाने की जल्दी में हूँ और तुम मुझसे इस वक्त गुरु मंत्र मांगते हो। मगर वह सीधा साधा व्यक्ति समझा कि यही गुरु मंत्र है, यह ही गुरु मंत्र है। उसको सारा दिन रटता रहा। जब रात को गुरु साहिब लड़ाई से वापस आए और दरबार लगा तो उनके ग्रंथी ने हंसी मजाक में गुरु साहिब से पूछा कि महाराज जी, क्या भाई बेले को कोई मंत्र जपने को दे गए थे? तो उन्होंने फरमाया कि हमें तो याद नहीं कि कोई मंत्र दे गए हों।
उस पर ग्रंथी बोला, यह तो सारा दिन वाह भाई बेला, ना पिछाने वक्त ना पिछाने वेला जपता रहा है। इस पर गुरु साहिब बहुत प्रसन्न हुए और फरमाया, अगर भाई बेला ने वेला नहीं पहचाना तो यह सुलझ गया और भाई साहिब के अंतर के किवाड़ खुल गए। इसके बाद शाम को वहाँ से रवाना होकर डेरे सात बजे के करीब पहुँच गए। एक खत उस अभ्यासी का नकल किया जाता है। तेरह फरवरी उन्नीस सौ पैंतालीस। परम कृपालु सच्चे पिताजी, आपका हुक्मनामा मिला। हुजूर के हुक्म के मुताबिक उस रोज़ से बहुत मेहनत और प्यार से भजन करता रहा हूँ। एक माह लगातार एक मिनट के लिए नहीं सोया और ना ही नींद आई है। बदन कमज़ोर होने के कारण वक्त से पहले कम कर दिया है। शाम को सात बजे से दस बजे तक और सुबह को तीन बजे से छः बजे तक। अब मैं वहाँ तक पहुँच गया हूँ जहाँ पर बड़े बड़े पहाड़, घाटियाँ और अच्छे अच्छे बाग हैं। वहाँ पर ऊपर से बेअंत बर्फ़ गिर रही है और एक बाग की सैर की। उस वक्त ऐसा मालूम होता था कि दोपहर है, सूर्य सिर के ऊपर था और खूब रोशनी दिखाई देती थी। आगे बहुत बड़ बर्फ़ पड़ रही थी, इसलिए आगे ना जा सका और वापस आ गया। कल दो बजे तारीख तीन मार्च को हुजूर मोटर कार से लुधियाना जाएंगे और वहाँ से साढ़े आठ बजे की गाड़ी से हिसार रवाना होंगे। हुजूर को काम की ज़्यादती है और जिस्म पर लाल लाल फुंसियाँ निकल रही हैं और साथ ही जुकाम का जोर है। नाक बहता है पर काम करते हैं। किसी सत्संगी ने डाक में सवाल भेजा कि पहले पहले किस आवाज़ को पकड़े, तो जवाब दिया कि पहले पहले बहुत सी आवाज़ें आया करती हैं, उनमें से घंटे की आवाज़ तलाश करो। जब तक वह ना मिले जो आवाज़ सुनाई देती है उसे ही सुनो। हुजूर पुरनूर का दौरा सिकंदपुर। तीन मार्च की सुबह आठ बजे डेरे से चलकर हुजूर जल्दी जल्दी रास्ते में किसी जगह ठहरे बिना कोटकपुरा आ पहुँचे, क्योंकि सबको ख्याल था कि हुजूर रेल में हिसार के रास्ते लुधियाना से तशरीफ़ ले जाएंगे। मगर कोटकपुरा मुक्तसर सराय नांगा की संगतों को पता था, वे मौके पर मौजूद थी।
उनके लिए उतरना पड़ा। उसके बाद डबवाली से नौ मील पर परे नहर बंगला माहौल वाला पर आकर खाना खाने के लिए दिन के दो बजे ठहर गए। नहर के किनारे यह बड़ा मनमोहक स्थान है। नहर बह रही थी। वहाँ सबने आराम से खाना जो साथ लाए थे खाया। तीन बजे के बाद आगे चल पड़े। यहाँ से करीब ही मौजा सम्मी से एक पक्की सड़क मंडी गिद्दबाड़ा गिद्ध गिद्दड़बाहा को जाती है, जिस पर कुछ दूर चलकर नहर की पट्टी मिल जाती है, जो कि पचासी मील आगे चलकर जगेड़ा के मुकाम पर शाही सड़क से आकर मिला देती है। जगेड़ा लुधियाना से अठारह मील बताया जाता है। यह रास्ता मोगा मुक्तसर मलोट डबवाली के रास्ते से छोटा है। जाती बार इसको देखने का इरादा है। सिरसा भी रास्ते में नहीं ठहरे, सीधे सिकंदपुर मिल में पाँच बजे से पहले आ पहुँचे। हुजूर ने कारखाने को देखा, काम खूब चल रहा था। फिर कमाद की कटाई वाले खेत में तशरीफ़ ले गए और मैं घर आ गया। आठ व नौ मार्च की दो रात हुजूर बड़े भाई साहिब के निवास स्थान थेहड़ी रसूलपुर में ठहरे। वहाँ से कमाद की कटाई के खेत केवल आधा मील पर है। सारा दिन कमाद की कटाई कराते और शाम को भाई साहब के यहाँ आकर जाकर खाना खाते और सोते। दस तारीख को शुगर मिल में से होकर सिकंदपुर वापस तशरीफ़ ले गए। एक हवलदार साहिब दो माह की छुट्टी पर तशरीफ़ लाए हैं। मुझसे बातें करते रहे कि जापान, बर्मा, सिंगापुर, मलाया आदि सब खाली कर देगा, मगर अमेरिका चाहता है ये सब उसको दिए जाएं। ईरान पर रूस की निगाहें हैं। वहाँ मिट्टी के तेल के कुएं हैं। क्योंकि मैंने सिविल में नौकरी की है, इसलिए मुझे मिलिट्री अफसर की अलग अलग पदवियों का बिल्कुल पता नहीं। हवलदार ने बताया, दो किस्म के अफसर होते हैं, एक केसीओ, दूसरे वीसीओ। यानी एक तो शाह इंग्लैंड के कमीशन अफसर, दूसरे वायसराय के कमीशन अफसर, जैसे सूबेदार, मेजर, जमादार इत्यादि। दूसरे केसीओ में निम्नलिखित दर्जे हैं। एक सेकंड लेफ्टिनेंट, जिसकी वर्दी में सिर्फ एक स्टार तारा होता है। दो लेफ्टिनेंट, जिसकी वर्दी में दो स्टार तारे होते हैं।
तीन, कैप्टन, जिसकी वर्दी में तीन स्टार तारे होते हैं। चार, मेजर, जिसकी वर्दी में एक क्राउन ताज होता है। पाँच, लेफ्टिनेंट कर्नल, जिसकी वर्दी में सिर्फ एक क्राउन ताज और एक स्टार होता है। इन सबको लड़ाई में मोर्चे पर जाकर लड़ाई करनी पड़ती है। छः, कर्नल, जिसकी वर्दी में एक क्राउन ताज और दो स्टार तारे होते हैं। सात, ब्रिगेडियर, जिसको अमेरिका वाले ब्रिगेडियर जनरल कहते हैं, उसकी वर्दी में तीन स्टार होते हैं और एक क्राउन ताज होता है। उसका झंडा नीला होता है। आठ, मेजर जनरल, जिसकी वर्दी में एक स्टार होता है और एक क्रॉस स्वॉर्ड तलवार होती है। उसकी, उसका झंडा लाल होता है। उसके अधीन तीन चार ब्रिगेडियर होते हैं। नौ, लेफ्टिनेंट जनरल, जिसकी वर्दी में एक क्राउन ताज और एक क्रॉस स्वॉर्ड तलवार होती है। उसका झंडा यूनियन जैक होता है। दस, जनरल, उसका भी झंडा यूनियन जैक ही होता है। उसकी वर्दी में एक स्टार और एक क्राउन और एक क्रॉस स्वॉर्ड तलवार ही होती है। उसके अधीन तीन चार मेजर जनरल होते हैं। लड़ाई में पीछे रहकर सारी फौज को कमांड करता है। हिंदुस्तान के commander in chief lieutenant general या जनरल का ओहदा रखते हैं। लेफ्टिनेंट जनरल को साढ़े चार हजार रुपया मासिक वेतन मिलता है। जनरल को पाँच हजार के करीब, कमांडर इन चीफ को सूबे के गवर्नर जितनी तनख्वाह मिलती है। ग्यारह, फील्ड मार्शल, इसकी वर्दी में क्रॉस स्वॉर्ड तलवार के गिर्द चक्कर होता है, जिसको बैज कहते हैं। उसका भी झंडा यूनियन जैक होता है। इन सब के ऊपर आर्मी का काउंसिल होती है, जिसमें फ़ौज के तजुर्बेकार बूढ़े अफसर और सिविल के जज होते हैं। वह अफसरों को तरक्की आदि देने का फैसला करती है। चौदह मार्च को मल्हर में जाकर हुजूर ने शिकायत की कि दो साल से खारिश की तकलीफ़ है। मैं मालिक की मौज में राजी हूँ। मैंने देखा है हुजूर के जिस्म पर लाल लाल दाने उभरे हुए हैं। हुजूर ने बताया कि जहाँ से खुरचा जाता है खून निकल आता है। एक चमार ने कहा, हुजूर यह तकलीफ़ मुझको दे दो। हुजूर ने फरमाया, अरे चिल्ला उठेगा। मैंने भी कहा, पिचक जाएगा, क्योंकि हुजूर को जो तकलीफ़ आती है वह पहाड़ की राई बन जाती है। अगर मामूली आदमी को वह तकलीफ़ दी जाए तो खबर नहीं क्या मुसीबत का पहाड़ टूट पड़े। बावजूद इसके हुजूर की मेहनत का यह हाल है कि होदियों में कमाद में दोपहर की धूप और गर्मी में बैठे रहते हैं। आजकल मार्च में इस तरह धूप बड़ी तेज होती है, धूप में चलने को जी नहीं करता। मैं तो सारा दिन एक झाड़ी के साए में बिस्तर बिछाकर लिखता रहता हूँ या लेटा रहता हूँ, मगर हुजूर ना तो लेटते हैं ना कोई घना साया तलाश करते हैं, गन्नों की आड़ में जाकर बैठते हैं और बैठे रहते हैं। सोलह मार्च उन्नीस सौ पैंतालीस को यकायक इस कदर गर्मी महसूस हुई कि रात को कोई कपड़ा ओढ़ कर नींद नहीं आई। बहुत देर तक मच्छर काटते रहे। दोपहर को धूप यहाँ खूब पड़ती है। सतारह मार्च को दोपहर को तीन बजे लू भी महसूस होती थी। एक सत्संगी ने लिखा कि मैं तारे देखता हूँ, आगे रूह नहीं जाती। जवाब दिया कि तारों को देखते रहो और सुमिरन करते रहो। अठारह मार्च इतवार को होदिया से सिरसा शाम को तीन बजे हफ्तावारी सत्संग के लिए गए। वहाँ हुजूर स्वामी जी की वाणी में से गुरु भक्ति पर गुरु गुरु मैं हृदय धरती लिया गया। हुजूर ने फरमाया कि इंसान में पांच तत्व पूरे हैं, बाकी जितने जीव चार पाए, परिंदे, कीड़े, घास फूस, वृक्ष आदि हैं, उनमें तत्वों की कमी है। इसलिए पांच तत्व वाला इंसान अगर इनको पूजे तो वह पतन की ओर जाएगा। फिर जिज्ञासु पूछेगा कि परमात्मा तो दिखाई नहीं देता, इंसान इंसान को क्यों गुरु कहे और उसे पूजे? उसका जवाब यह है कि गुरु की तार खुदा से जुड़ी हुई है, वह दयाल पुरुष से संदेश लेता है। जैसा मौलाना रूप साहिब ने कहा है, नामा बरनामा, पैक पर बैक, पैक बर पैक अस्त। संतों को हर वक्त मालिक से हुक्म आते रहते हैं। हम गुरु की सेवा इसलिए करते हैं कि वह हमारी तार भी दयाल पुरुष से जोड़ दे। इसलिए हुजूर स्वामी जी महाराज इस शब्द में फरमाते हैं कि गुरु की पदवी देवी देवताओं, ब्रह्मा पार ब्रह्मा, राम कृष्ण, पैगंबरों, अवतारों आदि सबसे बड़ी है, क्योंकि हमने उनको देखा नहीं है, उनकी बाबत किताबों में पढ़ा या किसी से सुना है। गुरु ने हमें अंदर ले जाकर हर एक के दर्शन कराए और सबकी पदवी जुदा जुदा गुरु की बदौलत हमें पता लगती है। इसलिए हमारे लिए तो गुरु ही बड़ा है। अगर गुरु ना होता तो हम उनके दर्शन ना होते।
हमें उनके दर्शन ना होते, ना ही उनकी पदवी की खबर होती। आत्म परमात्म नहीं मानो जोगी मुकामे। अल्लाह यानी सहस्त्र दल कमल को आत्मा कहते हैं, ब्रह्मा को परमात्मा कहते हैं। उनके नज़दीक ब्रह्मा के परे कुछ भी नहीं है। जब गुरु की शरण में कोई आए तो उसको चाहिए कि अपने सब शक व संदेह गुरु से गुरु से पूछ पूछ कर दूर करे और जो जप तप व्रत पूजा वह कर रहा हो वह भी गुरु को बता दे। फिर जैसे गुरु हुक्म दे वह करे, ना कि पहले अभ्यास को जारी रखे। जो गुरु मार्ग देही बताई सोई निज कर्म धर्म हुआ भाई, क्योंकि गुरु जिम्मेदार हो जाता है। असल में गुरु शब्द है, गुरुमुख वह है जो शब्द की कमाई करके अपनी रूह पर से तीनों शरीर यानी स्थूल, सूक्ष्म और कारण पच्चीस प्रकृतियाँ और तीनों गुणों के गिलाफ उतार कर पार ब्रह्म पहुँच जाए। बीस मार्च। आजकल कमाद की कटाई बड़े साहिब के निवास स्थान के पास हो रही है। कल उन्नीस मार्च की दोपहर को हमारे कमाद के गड्ढे गाड़ियाँ मोरीवाला गांव की शामलात में से गुजर रहे थे कि वहाँ के कुछ लोगों ने गड्ढे वालों पर हमला कर दिया। कुछ एक आदमी को आदमियों को चोट आई। दोपहर के दो बजे हुजूर खाना खाकर डाक सुन रहे थे कि लोग भागे हुए आए और सूचना दी कि जल्दी दौड़ो, हमारे आदमी पीटे जा रहे हैं। यह घटना वहाँ से दो मील के फासले पर हुई थी। हुजूर उसी वक्त चल दिए और सब संगत कोई एक सौ आदमी और जिसके हाथ में आया लेकर चल दिए। मेरे दिल में फ़िक्र था कि अगर ये आदमी वहाँ गए तो ज़रूर कोई ना कोई खून खराबा हो जाएगा और हम पर यह इल्ज़ाम लगाया जाएगा कि हमने उनके घर में जाकर हमला किया है। गुरु को सर्वज्ञ समझकर साथ हो लिया। जब हुजूर उस जगह से चौथाई मील पर रह गए और हुजूर की ज़मीन की सीमा आ गई तो हुजूर ने हुक्म दिया कि कोई आगे न बढ़े और एक दो आदमी निहत्थे भेजकर पता करे कि क्या हालत है। वहाँ से रिपोर्ट आई कि विरोधी दल आगे खड़ा है, मगर अब कोई फ़ायदा और अब अब कोई और फसाद का डर नहीं है। इस पर हुजूर वापस आ गए। पुलिस में बाकायदा कार्यवाही कर दी गई। अगर हुजूर अपने आदमियों को ना रोकते तो ज़रूर फसाद बढ़ जाता और मुकदमों तक नौबत पहुंचती। सब ने बड़े संयम से काम लिया। निम्नलिखित दो चिट्ठियाँ नकल के योग्य हैं। RadhaSoami दयाल की दया, RadhaSoami सहाय।
श्रीमान परम पूज्य श्री गुरुदेव जी, अर्ज कमतरीन की यह है कि हुजूर जी 9 मार्च 1945 के दिन 8 बजे मेरे घर को आग लग गई। घर पर कोई ना था, एक छोटी लड़की घर पर थी। अंदर दाखिल होते वक्त क्या देखा कि आग लगी हुई है। मेरी पत्नी साथ वाले घर में बैठी थी। मेरी पत्नी को उस लड़की ने आकर कहा कि आपके घर में आग लग गई है। जब उसने मकान पर जाकर देखा तो हुजूर खुद आग बुझा रहे थे। हुजूर की कृपा से कोई नुकसान नहीं हुआ। आग पर सिर्फ एक बाल्टी पानी डाला गया कि फ़ौरन आग शांत हो गई। जब दूसरे लोगों ने देखा बड़े हैरान होकर चुपचाप चले गए। आपकी महिमा आप ही जाने। RadhaSoami दयाल की दया, RadhaSoamiJi सहाय। मुत्सिल आदमपुर, 18 मार्च 1945। हुजूर शहंशाह मालिक के कुल अकाल पुरुष के चरणों में हाथ जोड़ जोड़ कर RadhaSoami कुल संगत की मंजूर होवे। हकीम का भाई जिस समय स्वर्गवास हो गया, शहंशाह तो हर तरह से जानते हैं उस वक्त का हाल है। पहले माता जी आए, फिर शहंशाह आप आए। दोनों आकर संभाल कर गए कि भाई स्वर्ग ने कहा कि महाराज जी मैं बहुत पापी था, अब मेरे पाप माफ़ कर दो। फिर उसने कहा लकड़ियाँ चिता कर ले जाओ और मुझे बाहर ले जाओ। इतनी बातें करके चढ़ाई कर गया। शहंशाह ने बड़ी रहमत की कि मौत के समय महाराज जी और माता जी ने आकर संभाल की। गरीबों पर दया करते रहे। 23 मार्च को सुबह 5:30 बजे प्रातः ही हुजूर कार में डेरे की तरफ रवाना हो गए। डबवाली से आगे सम्मी नाम के एक गांव से गिद्दड़बाहा मंडी को पक्की सड़क जाती है। उस पर एक मील के लगभग जाकर एक छोटी नहर की पटड़ी पर चढ़कर 8 बजे सुबह भटिंडा आप जा पहुँचे। उस नहर पर पहले भटिंडा सामा सट्टा और फिर भटिंडा फिरोजपुर रेलवे लाइनों के पुल आते हैं। वहाँ सरदार सोहन सिंह भंडारी ने लाला मड्डीमल के कारखाना दाल में हुजूर के लिए आराम का इंतज़ाम कर रखा था। चुनांचे वहाँ एक घंटा आराम करके फिर उस पटरी पर जो कि सरहिंद नहर की ब्रांच है आगे चल पड़े। उस नहर के।
दोनों तरफ खूब हरियाली मालूम हुई और फसलें भी थी। थोड़े थोड़े फासले पर बड़े बड़े देहात नज़र आए, जैसे कल्याण, फुला, उनके बाद शहना, जो कि जगराओं की तहसील में बड़ा कस्बा है। आखिरकार नब्बे मील नहर पर सफ़र करने के बाद पक्की सड़क जो लुधियाना से मालेरकोटला को जाती है आ गई। इस पर सैयद गांव, पटेहर व उसके बाद ढिलों आए। लुधियाना यहाँ से सतारह अठारह मील है। यह रास्ता बनिस्बत लुधियाना, मोगा, मुक्तसर, मलोट, डबवाली के ज़्यादा बारौनक, ठंडा और छोटा है। लुधियाना एक घंटा खाना खाने में लगा कर फिर चल पड़े। वहाँ से फिल्लौर, गोराया, मौली, फगवाड़ा, जालंधर, छावनी की संगतों को दर्शन देते हुए हुजूर शहर सरदार साहिब के निवास स्थान पर आकर दो घंटे रुक गए। वहाँ से कपूरथला होते हुए शाम के सात बजे डेरे पहुँचे। यहाँ सत्संगियों की भीड़ जमा थी, क्योंकि सत्संग के लिए बहुत से लोग आए हुए थे। सतगुरु तेरा ही आसरा, सतगुरु तेरा ही आसरा। हुजूर बाबा सावन सिंह जी महाराज की।